नमस्ते दोस्तों आप सबका स्वागत है अपने अपने चैनल GDS इंफो में अगर आपने GDS इंफो का भी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजी और बेल आइकान को प्रेस कर जीजिए सबसे ज्यादा पहले नोटिफिकेशन पाने के क्योंकि आप जो देख रहे हैं कि लगबख सब कुछ सेम ही है GDS 2020 रूल के साथ GDS 2022 के रूल के लेकिन आज आपको क्लियर हो जाएगा कि क्यों चाहिए GDS रूल, Conduct and Engagement Rule 2022, Department of Post का क्या धारना है इस रूल को लाने के पीछे यहाँ पे देखिए आप, आज देखिए, क्लियर हो जाएगा, A candidate can apply against only one division of the notifications, the candidate will be considered for the eligible post of the division by default on selection the division, preference for the post applied for and preference for the divisional office for documents verification should be submitted by candidate at the time of application, hence candidate should exercise, due care while utilizing choice of division available to her or him, however, only one post will be offered for a notification if he or she applied for only one or more post in one division under any circle, क्या क्लियर हुआ, नहीं हुआ न, इसलिए तो हम बैठे हैं, तो पहले जो division का, मतलब जो level था, कि जो application का level था, वो level क्या था, वो circle level था, जब notification आता था, एक circle का आता था, जैसे कि West Bengal circle हो गया, Jambu Kashmir circle हो गया, Karna Tak circle हो गया, तिलेंगणा circle हो गया, अंधरप्रदेश circle हो गया, महाराश्रों circle हो गया, पंजाब circle हो गया, हरियाना circle हो गया, उत्तरप्रदेश circle हो गया, ऐसा करके आता था, circle हो गया, ठीक है, ऐसा करके आता था, दिली circle हो गया, तो अब ये जो department पोस्ट करने जाड़ा है, वो division level पे करेगा, ठीक है, जैसे कि एक circle के अंदर इस 10 division में आ गया, बंपर भरती, ऐसा करके notification आएगा, ठीक है, इससे क्या होगा, इससे जोता है, कि बहुत सारे लोग है, क उनका घर है, समझ लीजिए, उनका घर है दिली में, लेकिन उओ यूपी का फ्रॉम फिलाप कर देते है, लेकिन उओ पे जाते नहीं है, ठीक है, उससे क्या होता है, department of post का time loss होता है, दिली में अपलाई किया, उनको दिली में मिल गया, लेकिन unsecure feeling था, इसलिए यूपी मे कर दिया, और यूपी में भी उनको मिल गया, तो ये लोग तो जाएंगे नहीं यूपी में, दिली में इनको मिल गया, ओके, फाइन, लेकिन अब यूपी वाला जो पोस्ट था, वो पोस्ट का एक साल फिर से लेट हो गया, डिले हो गया, जी इसके engagement process के, क्योंकि इसको बा बाद order release करेंगे, ठीक है, ये join नहीं करना चाते है, second highest marks किसका था, उसको ले आओ, ये एक साल का department of post का loss हुआ की नहीं हुआ, ठीक है, बहुत सारे लोग इस गलत इस्तमाल किये है, बहुत सारे लोग ये गलत इस्तमाल किये है, और इसलिए ही department of post ने ये rule बनाने का सिध्ध बाद लिया है, कि आप division में होगा, चलो, आओ, आप करो, दिली से UP में, फिला, division का पता रहेगा तब करोगे न, अगर आप इतना पता रख सकते हो, तो करो, लेकिन most of the cases क्या होगा, लोग पता नहीं रहेगा, और ये नहीं कर सकेगा, तो ये ही है mainly, लेकिन इसका pros जैसा य है, कौन्स क्या है, कि अगर एक division level पे भैकान से निकलेगा, एक division में अगर भैकान से निकलेगा, तो division का समझ लीजिए, कुछ corrupt officers भी है, कुछ corrupt officers भी है, तो वो लोग चाहेंगे कि मेरा नजदी की रिस्तदार, मेरा जी जा जी का अलर का, मेरा साले का वेटा, ऐसे करके जब ये total clear करतेगा, तब total clear हो जाएगा हमारे पास भी, लेकिन अब तक जो है, ये औस भी था, ये ही था, इसलिए ही GDS engagement rule 2022 को लाया गया है, sorry, 2022 को लाया गया है, okay, example देख लीजिए, example भी दे दिया है, departmental post ने, ठीक है, जिन लोगों को ये चाहिए, ठीक है, ये PDF चाहिए, वो लोग अपने number से जो है, ये membership ले लो हमारे चैनल का, 29 रुपीज का, वहाँ पर आपको मिल जाएगा, PDF, free में नहीं मिलेगा, if a candidate opts for five posts with preference post one, post two, post three, post four, post five, selected and meritorious in more than one post, the post in order of preference will be offered and the candidate for all remaining posts to be forfeited, on getting selection, the candidate will be accommodated for the opted best preference, if otherwise, and other meritorious candidates opt for the same, however, basing on the merit, the candidate gets choice of post and on offering such post, his other preference will be forfeited, for consideration for other preference, तो ये clearly आपको समझा गया, ऐसा ही हमने कहा था, हमने भी एक्जाम जब दिया था, तो ऐसा ही दिया था, ठीक है, अब क्या कहा गया है, कि ये the revised eligibility conditions and criteria of selection will come into effect for the vacancies to be notified on or after the date of issue of this notification, मिल गया guarantee हमारा authentication का, the engagement process initiated before this date shall be finalized as per existing instruction, मतलब जो लोग cycle 3 में जोइन कर रहे हो, बिलकुल फिकर मत करो, आपका कोई change नहीं हो रहा है, जो cycle 4 में जोइन करेगा, ये सारे change उनके लिए होगा, आप लोग मतलब lucky हो, कि cycle 3 में आप लोग नियोग ले रहे हो, ठीक है, तो ये ज notifications नहीं होगा, क्योंकि ये जो है, एक drafting committee है, समझ लीजे, जैसे हमारा संग्विधान जब लिखा हुआ था, तब एक draft तयार हुआ था, draft कब ग्रिहित हुआ था, 26 November को ग्रिहित हुआ था, ठीक है, 26 November को लिया गया था, 1950 में, और ये came into force कब हुआ, 26 January में, ठीक है, को और January महीने में ही इसका भी जो है, ये came into action आ जाएगा, ओके, selection criteria कैसे होगा, ओके, selection criteria पर फिर बाद में discuss करेंगे, यहाँ पर बहुत सारा update है, देखते रहिए हमारे साथ, एक बार में हमारे पक्स से भी ये देना संभब नहीं है, ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो रहा कोर्स के साथ आज ही जुट जाएए, यहाँ टॉप एक्सपर्स आपको हिंदी भाषा के मदद से इंगलिश बोलना सिखाएंगे, ओ भी एकदम बेसिक से, अगर आप इंगलिश बोलने से हिचकी चाते है, आपने इंटर्व्यू के लिए इंगलिश सीखना चाते है, आपन